Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा आपकी अंतरा बुक का नया पाठ लेकर आई हूँ। जो अंतरा पुस्तक हम पढ़ रहे हैं उसका दसवां अध्याय है हमारा कबीर दास के दोहे। कबीर दास के दोहे से ही हमारा काव्य खंड शुरू होता है। जैसे हमारी अंतरा बुक दो खंडों में विभाजित है, यानी कि शुरू के जो नौ पाठ हैं यानी नौ अध्याय हैं वो हमारे गद्य खंड के अंतर्गत आते हैं। फिर उसके बाद हमारा शुरू होता है यानी दसवें अध्याय से काव्य खंड, कबीर, कबीर के पद। तो कबीर जी के ये जो पद हमारे सामने आए हैं ये इनकी बीजक से लिए गए हैं। इनकी पुस्तक जिनके जितना भी संग्रह है सब बीजक में रखा है, इनकी जितनी रचनाएं हैं सब इनका बीजक में संग्रहित किया गया है, तो ये उसी में से लिए गए हैं। तो ये निर्गुण उपासक रहे हैं जो हमारे कबीर दास है। निर्गुण मतलब ये किसी धर्म जाति को नहीं मानते, किसी भी, किसी भी धर्म जाति को नहीं मानते, बस हर धर्मों की अच्छी चीजों को एक्सेप्ट किया है। इनके जितने भी पद, जितनी भी रचनाएं आप पढ़ेंगे ये देखेंगे आप कि हर धर्मों की बुराई इन्होंने कहीं ना कहीं करी हुई है। उनकी जो गलत बातें हैं, जो खामियां हैं, वो सभी निकाल के रखी हैं। तो उसी तरीके से इसमें भी इन्होंने ये चीजें बताई हैं। साथ ही ईश्वर से जो इनका दूसरा पद आएगा हमारा, उस पद में इन्होंने क्या किया है, ईश्वर से एक प्रेयसी की तरह मिलने का, एक पत्नी से, जो एक बिछड़े पति से पत्नी मिलती है, उस तरह की जो बेचैनी होती है पत्नी के दिल में, वही बेचैनी ये अपनी अंदर महसूस करते हैं, उसका वर्णन किया है। तो सबसे पहले हम देखते क्या है हमारा पहला पद। पहला पद क्या है, अरे इन दोहुन राह न पाई। तो इसको सबसे पहले हम पढ़ेंगे, फिर लाइन वाइज इसका अर्थ देखेंगे, बाद में इसका प्रसंग, व्याख्या और साथ ही काव्य सौंदर्य भी देखेंगे। तो पहले इसका पढ़ना जरूरी है। हमेशा जब भी आप कोई पद लीजिए, दोहा लीजिए, उसको पढ़ने की कोशिश जरूर करिए। क्यों? इससे आपको पढ़ने की आदत अच्छी होगी। शब्द, डिफिकल्ट वर्ड्स, अलग-अलग लैंग्वेजेस जानने का बहुत, जैसे हिंदी है, हिंदी में भी बहुत तरह की भाषा शैली होती है, सभी को हम समझ पाएंगे। तो क्या दिया है, अरे इन दोहुन राह न पाई, हिंदू अपनी करें बड़ाई, गागर छुअन न देई। वेश्या के पायन तर सोवे यह देखो हिंदुआई। मुसलमान के पीर औलिया मुर्गी मुर्गा खाई, खाला के बेटी ब्याह घरई में करें सगाई। बाहर के एक मुर्दा लाए धोए धाए चढ़वाई, सब सखियां मिले जीवे बैठी घर भर करे बड़ाई। हिंदू की हिंदुआइन देखी तुर्कन की तुर्काई, कहे कबीर सुनो भाई साधो कौन राह है जाई। तो अब देखिए इसमें दोनों ही धर्मों की खामियों को उजागर किया है कबीर जी ने।
अब एक चीज ये ध्यान रखिए कि ये जिस समय लिखा गया उस समय बहुत सारे धर्म नहीं थे, हिंदू मुसलमान रूप मेन थे, क्योंकि हिंदू धर्म में से ही बहुत धर्म उपजे हैं, जैन धर्म, बौद्ध धर्म, बहुत सारे धर्म हिंदू से ही उपजे हैं। तो मेन जो जिस समय ये सब लिखा गया उस समय मेन दो धर्म थे, इसीलिए उसके बारे में इन्होंने सबसे ज्यादा लिखा है। अब इसका लाइन वाइज अर्थ समझते हैं। क्या है? अरे इन दो की राह ना पाई। तो क्या बोलते हैं? देखो इन दोनों ने ही किसी तरह की राह को अपनाया नहीं है। मतलब हिंदुओं, ये दोनों में कौन है? हिंदू और मुसलमान। हिंदुओं को जो धर्म सिखाता है वो राह भी वो ठीक से नहीं अपना पाए, और मुसलमान को जो उनका धर्म सिखाता है वो भी वो अपने धर्म को ठीक से नहीं अपना पाए। तो वही दिया, अरे इन दो राह न पाई, मतलब इन दोनों ने किसी भी तरह की राह को अपनाया नहीं है। हिंदू अपनी करें बड़ाई, गागर छुअन न दे। अब हिंदू क्या है? हिंदू अपनी बहुत बड़ाई करते हैं, मेरा धर्म ऐसा है, मेरा धर्म ऐसा है, इसमें बड़ी बड़ी बातें हैं। लेकिन एक किसी दूसरे यानी कि हिंदू में ही किसी दूसरे निम्नतर व्यक्ति को अपना बर्तन तक, अपनी गागर तक छूने को नहीं देते हैं। वेश्या के पायन तर सोवे देखो हिंदुआई। और क्या कहते हैं? हिंदू होते हुए भी वेश्या के पैरों, वेश्या के पास जाते हैं और उनके पैरों के तलों को छूते हैं और उन्हीं के पैरों पे पड़े हुए सोए रहते हैं। ये कैसी हिंदुआई है? अब उसके बाद कहते हैं मुसलमान के पीर औलिया मुर्गी मुर्गा खाएं। और मुसलमान में जो पीर औलिया हैं, मतलब जो जैसे हिंदुओं में होते हैं धर्म गुरु साधु होते हैं, उसी तरह क्या होते हैं, औलिया होते हैं, पीर होते हैं जो मस्जिद वगैरह में रहते हैं, वो लोग भी मुर्गा और मुर्गी खाते हैं। ये कैसे लोग होते हैं? खाला के केरी बेटी ब्याह घरई में करें सगाई, और अपनी ही मौसी के घर में, अपनी ही मौसी के घर में अपने ही बच्चों की ब्याह कर, उनकी ब्याह कर देते हैं, उनकी सगाइयां कर देते हैं। बा, बाहर से एक मुर्दा लाएं, धोए धाए चढ़ाएं। और बाहर से क्या करते हैं, एक मुर्दा ले आते हैं, अर्थात बाहर से मांस लेकर आते हैं। मरा हुआ हुआ ना तो मुर्दा हुआ, तो बाहर से मरा हुआ लेकर आते हैं, यानी मांस को लेकर आते हैं और धो धा के जो है उसे बर्तन में चढ़ाते हैं, अर्थात पकाते हैं। सब सखियां मिले जेवन बैठे, घर घर करें बढ़ाई। और क्या कहते हैं, पकाते हैं और सभी मुसलमानों में होता है ना, एक थाली में लग जाता है, सब खाते हैं। तो वही बोला कि एक साथ सारी सखियां यानी कि सारी घर की स्त्रियां बैठ जाती हैं और उसको खाती हैं और सभी अपने अपने घरों की बड़ाइयां और बुराइयां करती रहती हैं।
हिंदू की हिंदुआई देखी तुर्कन की तुर्काई। तो अब कबीर दास जी कहते हैं मैंने हिंदू लोगों की हिंदुआई देख ली कि वो अपने धर्म में कितने पक्के हैं, और तुर्क अर्थात मुसलमानों की भी तुर्काई देखी, यानी कि उन लोगों की मुसलमानियत कैसी है, वो अपने धर्म को किस तरीके से पालन करते हैं, मैंने दोनों को ही देख लिया है। कहे कबीर सुनो भाई साधु कौन राह है जाई। अब कबीर बार कहते हैं कि सज्जन व्यक्तियों देखो कि ये लोग किस राह जा रहे हैं, ये किसी भी राह पर नहीं जा रहे, मतलब धर्म की सच्चाई की राह पर इन दोनों में से कोई भी नहीं जा रहा है। तो अब क्या यहाँ पर दिया है प्रसंग और मूल भाव। मतलब अब प्रसंग क्या क्या मतलब होता है कि ये पद कहाँ से लिए गए हैं, किसके द्वारा रचित हैं, और एक लाइन में हमें ये समझाना होता है इसके अंदर का भाव क्या है, मतलब क्या फीलिंग आ रही है, हमें ये समझाना होता है। तो क्या दिया है, प्रस्तुत पद, पद कबीर के बीजक संग्रह से उद्धत है। हिंदू एवं मुसलमान दोनों धर्मों में व्याप्त कर्मकांड एवं आडंबरों का विरोध करते हुए कबीर कहते हैं ये दोनों अज्ञानतावश बाह्य कर्मकांडों को वास्तविक धर्म मान बैठे हैं। तो कहने का क्या मतलब है कि जो ये कर्मकांड किए जा रहे हैं, दिखावे के लिए ये सब चीजें की जाए, ये इन्हीं दिखावों को क्या मान बैठे हैं, इसे धर्म मान बैठे, जबकि धर्म ये नहीं है। कबीर जी की नजर में ये सभी धर्म नहीं थे, क्योंकि वो निर्गुण उपासक थे, वो किसी एक धर्म को नहीं पूछते थे, वो जहाँ से जिस धर्म की जो चीजें अच्छी लगती थी उसे एक्सेप्ट करते थे। तो वही चीज उन्होंने बोला है। धर्म का वास्तविक अर्थ है उचित कर्मों से व्यक्ति एवं समाज का मा-, मार्गदर्शन करना। तो स-, धर्म का क्या मतलब है, सही तरीके से व्यक्ति को बताना कि वो क्या चीजें अपनाए, कैसे करे और क्या करे। परंतु ये केवल दिखावा करते हैं, वास्तव में ये दोनों ही पदभ्रष्ट हो चुके हैं। इनका यह ज्ञान अज्ञान परमात्मा की प्राप्ति में बाधक है। और इस तरह के बाह्य आडंबर मतलब दिखावा जो है, ये इन्हें जो है ज्ञान यानी परमात्मा की तरफ नहीं ले जाएगा, ये परमात्मा को प्राप्त नहीं कर पाएँगे। अब इसकी व्याख्या बिंदु देखेंगे। पहला जो हम, जो हमने दोनों पढ़े हैं, हिंदुओं वाला मुसलमान वाला, वो दोनों ही हम समझेंगे। तो यहाँ क्या दिया है, हिंदुओं के विषय में कबीर का कहना है कि ये वर्ण भेद में विश्वास करते हैं, ठीक है। उच्च वर्ग का व्यक्ति निम्न वर्ग के व्यक्ति को अस्पर्श मानता है, उसे अपने पात्रों बर्तनों को छूने नहीं देता, परंतु स्वयं वेश्यागमन जैसे निम्न कर्म में लिप्त रहता है। तात्पर्य यह है कि हीन कर्मों में लीन है, केवल श्रेष्ठ होने का दिखावा करते हैं। तो मतलब वो बोलते हैं कि मैं बहुत उच्च हूं, बहुत सब कुछ जानता हूं, लेकिन क्या ये है, वो अपने ही कुल के लोगों को बर्तन नहीं छूने देते, लेकिन खुद निम्न कृत्य करते हैं, मतलब निम्न कार्य करते हैं, वेश्या के पदों में जाकर पड़े रहते हैं, उनके घरों में जाकर पड़े रहते हैं। तो इस तरह के व्यक्ति क्या हमें ध्यान, ठीक तरीके से धर्मों का, धर्मों को दिखा सकते हैं? कभी नहीं दिखा सकते। इसलिए ये सिर्फ एक दिखावा कर रहे हैं।
फिर दूसरा आता है हमारा, मुसलमानों की दशा भी कुछ भिन्न नहीं है। ये दिखावा करते हैं कि पीर औलिया बनकर माया मोह से दूर हैं और दूसरी ओर अपनी रसना के आगे विवश हैं। रसना मतलब अपनी जीभ के आगे विवश हैं, तभी तो मुर्गा और मुर्गी खाते रहते हैं। केवल स्वाद के लिए मांसाहार करते हैं, जीव हत्या करते हैं। रसना मतलब जीव के लिए मांसाहार करते हैं और जीवों की हत्या करते हैं। जीव हिंसा करने वाले खुद को बंदे कैसे कहते कह सकते हैं? समाज की नीतियों के प्रतिकूल रक्त संबंधों में विवाह करते हैं। अब भाई मौसी मौसा तो सब क्या हुए, रक्त संबंध है ना, और रक्त संबंधों में विवाह वर्जित होता है। और क्या करते हैं वो लोग, रक्त संबंधों में ही विवाह करते हैं। दोनों ही सत्य की राह से भटके हैं, इस प्रकार इन दोनों को ही ईश्वर की प्राप्ति नहीं हो सकती। यानी कि हिंदू भी और मुसलमान भी अपने सत्य पद से भ्रष्ट हो चुके हैं, तो ईश्वर की प्राप्ति किसी भी हाल में इन लोग को नहीं मिल सकती है। अब इनका काव्य सौंदर्य, काव्य सौंदर्य के अंतर्गत आता है दो चीजें, पहला है भाव पक्ष और कला पक्ष। भाव पक्ष हमारा क्या आता है, क्या फीलिंग निकल निकल के इसमें चीजें आ रही हैं। तो देखिए इसमें क्या है, कबीर का समाज सुधारक रूप द्रष्टव्य है, यानी कि वो एक समाज को सुधारने के लिए वो सब चीजें लिख रहे हैं कि ये दिखावे आपको नहीं करने हैं। फिर हिंदुओं एवं मुसलमानों दोनों के आडंबरों पर तीखा प्रहार किया है, यानी कि दोनों को ही बताया है कि इस तरीके का दिखावा नहीं करना है। आडंबरों को ईश्वर प्राप्ति के मार्ग में बाधक माना गया है, यानी कि ये दिखावे हमें ईश्वर की प्राप्ति नहीं होने देते हैं। ईश्वर एक है, राम रहीम में कोई भेद नहीं है, ईश्वर सर्वदा है, ईश्वर सर्वव्यापक है एवं सभी प्राणियों के हृदय में विद्यमान है। दोनों को ही मानवता अपनाने को कहा गया है। तो यहाँ पर क्या कहा गया है कि दोनों ही सभी में ईश्वर को देखें, मानवता को अपनाएँ, तभी वो ईश्वर को प्राप्त कर सकते हैं। अब इसकी बात आती है हमारी कला पक्ष की, यानी कि किस तरह की भाषा इस्तेमाल करी है, कैसी उनकी शैली है, किस तरीके के उसमें आपका रस है, फिर उसमें अलंकार कौन सा है, ये सभी चीजें हमें बतानी है। तो क्या दिया है, सधुक्कड़ी भाषा है, भाषा के भावों की सहज सरल अभिव्यक्ति है। तो सधुक्कड़ी भाषा उनकी साधुओं वाली भाषा, उसी तरीके उन्होंने बताया। शब्द चयन भावपूर्ण और भावानुकूल है। तो जो शब्द, शब्दों का जो चयन है, उन शब्दों से भाव जो हैं बहुत अच्छे से निकल के आते हैं और जो भाव वो व्यक्त करना चाहते हैं एकदम उनके हिसाब से ही उन्होंने शब्दों का चयन किया है। सब सखियाँ कहें कबीर में अनुप्रास अलंकार है। अलंकार आप सभी जानते हैं कि अनुप्रास अलंकार किस तरीके से होता है। देखिए यहाँ पर सा और सा वर्ण की आवनति है, यहाँ का और का वर्ण की आवनति होने के कारण इसमें अनुप्रास अलंकार है।
फिर है गे पद शैली है। गे पद शैली का मतलब है गाए गए हैं ये सभी, गाते हुए, मतलब गा, गाना जैसे होता है ना, गीत गाया जाता है, उस तरीके से गाते हुए इन पदों को लिखा गया है। मुक्तक शैली है। फिर सहज और सरल भाषा है, भाषा इनकी सहज है, आसानी से समझी जा सकती है और सरल भी लिखी है इन्होंने। तो इस तरीके से ये जो पहला पद था वो खत्म हुआ। अब दूसरा पद हमारा क्या है? बालम आवो हमारे गेहरे, तुम बिन दुखिया देह रे, सबको ही कहे तुम्हारी नारी मोको लागत राज रे। दिल में नहीं लगाया तब लग कैसा स्नेह रे, अन्न न भावे नींद न आवे, ग्रहबन धरे न धीर रे। कामिन को है बालम प्यारा जो प्यासे को नीर रे। है कोई ऐसा पर उपकारी पिवसो कहे सुनाए रे, अब तो बेहाल कबीर भयो बिन देखे जिव जाए रे। तो अब यहाँ पे इसका पहले मतलब समझिए, यहाँ पे कहना क्या चाह रहे हैं। यहाँ पे कबीर दास ने आपको अपने आप को प्रेमिका बताया है और प्रभु प्रभु को प्रेमी बताया है। तो जिस तरीके से बिछड़ जाते हैं, वियोग हो जाता है, तो क्या होता है, तड़पते रहते हैं एक दूसरे से मिलने के लिए। तो वही चीज यहाँ पर है। यहाँ पर कबीर दास जी ईश्वर से मिलने के लिए तड़प रहे हैं, तो उन्होंने यहाँ पर प्रेयसी, पत्नी जैसे शब्दों का इस्तेमाल किया है अपने पति या बालम से मिलने के लिए। तो अब इनका लाइन वाइज अर्थ देखेंगे। बालम आवो हमारे गहरे, तुम बिन दुखिया देहरे। तो अब कबीर दास जी ने, हमने आपको मेन चीज समझिएगा उसको कि कबीर दास ने अपने आप को प्रेमिका बताया है, पत्नी बताया है और प्रभु को, ईश्वर को पति बताया है। तो क्या कह रहे हैं? बालम, बालम अर्थात ईश्वर, यानी पति आप हमारे घर आइए, आपके बिना हमारा ये शरीर दुख से पीड़ित है, आप नहीं आ रहे हैं तो हमारा ये शरीर क्या है, दुखों से पीड़ित है। सब कोई कहे तुम्हारी नारी मोको लागत राज रे। और ये सारी दुनिया सभी जो है कहते हैं, कहती है कि ये तुम्हारी पत्नी है, और इस तरीके से कहते हैं जब, तो मुझे बहुत ही लज्जा आती है। अर्थात कबीर दास को सारी दुनिया क्या कहती है कि ये तो ईश्वर के लिए पागल हुआ पड़ा है, तो मुझे बड़ी ही लज्जा, यानी मुझे बहुत ही शर्म आती है। दिल में नहीं लगाया तब तब लग कैसा स्नेह ने, और जब तक आप मुझे अपने दिल में स्थान नहीं दोगे तब तक हम दोनों का संबंध कैसे स्थापित हो सकता है। स्नेह मतलब लगाव, लगाव नहीं होगा, जब तक आपको हमसे लगाव नहीं होगा तब तक हम दोनों का संबंध कैसे स्थापित हो सकता है।
अन्न न भावे, नींद न आवे, ग्रहबन धरे न धीर रे। और क्या है, हम जो हैं आपसे बिछुड़ने में इतना ज्यादा बेचैन हैं कि मुझे ना अन्न अच्छा लग रहा है, यानी कि ना खाने को अच्छा लगता है और ना ही नींद आ रही है। घर बन धरे न धीर रे, और घर पे रहने पर भी मुझे किसी प्रकार का धीरज प्राप्त नहीं हो पा रहा है। कामिन को है बालम प्यारे, कहते हैं पत्नी को जो है वो अपने पति ही सबसे ज्यादा प्यारे होते हैं। ज्यों प्यासे को नीर ने, उसी तरीके से पति पत्नी को अपने पति प्यारे होते हैं जिस प्रकार से एक प्यासे को पानी की प्यास होती है। है कोई ऐसा परोपकारी पिवसो करे सुनाए रे, ऐसा कोई व्यक्ति है, है कोई ऐसा व्यक्ति या जिन्हें उपकार करने वाला सो कोई व्यक्ति है, पिवसो कहे सुनाए रे मतलब जो प्यासे को पानी दे, अर्थात मेरा मेरे पति से मिलन करा दे। तो ऐसा कोई व्यक्ति है जो प्यासे को पानी पिलाए, अर्थात मेरा मेरे पति से मिलन कराए। अब तो बेहाल कबीर भयो बिन देखे जिव जाए रे। और अब कबीर जो हैं, कबीर दास जी आखिरी लाइन में बोलते हैं कि मैं तो बहुत ही ज्यादा बेहाल हो चुका हूं, बहुत ही परेशान हुआ जा रहा हूं और आपको बिन देखे मेरे से अब जीवित नहीं रहा जा रहा है। अब जिस तरीके से भी मैं जी रहा हूं बिना देखे मैं आपको बस जिए जा रहा हूं, बस कुछ ही पल के लिए जीवित हूं, इसके आगे मैं जीवित नहीं रह पाऊंगा। तो ये इसको पूरा अर्थ था जो हमने लाइन वाइज समझाया। अब इसका सबसे पहले प्रसंग या मूल भाव आएगा। प्रस्तुत पद बीजक संग्रह से उद्धत है। यहाँ कबीर का भक्त रूप द्रष्टव्य है। इस पद में कबीर ने स्वयं को जीवात्मा को पत्नी, ठीक है, और परमात्मा को पति मानकर परमात्मा रूपी पति से वियुक्त जीवात्मा का विरह व्यवस्था का चित्रण किया है। मतलब अपने आप को पत्नी बोला है और परमात्मा को पति बोला है, तो दोनों बिछड़ गए हैं और विरह वेदना में हैं, यानी कि जुदाई की जो तकलीफ होती है उस वेदना से ग्रस्त हैं, उसी का चित्रण इस पूरे पद में उन्होंने किया है। अब इसकी व्याख्या बिंदु क्या है? परमात्मा से मिलन ना हो पाने के कारण कबीर को एक वियोगिनी की भांति ना अन्न भाता है ना नींद आती है। निर्गुण मार्गी संत कवियों ने साधक को नायिका तथा परमात्मा को नायक के रूप में चित्रित किया है। यहाँ पति परमात्मा निराकार, परंतु इस पत्नी साधक साकार रूप में विद्यमान है। तो परमात्मा जो है क्या है, वो निराकार है, उनका कोई आकार नहीं है। और पत्नी यानी खुद क्या है, साकार रूप में, एक आकार के रूप में प्रस्तुत है।
यहाँ कबीर निर्गुण और सगुण दोनों भिन्न मतों के बीच एक साम स्थापित करते हुए दिखाई देते हैं, यानी कि निर्गुण भी हैं और दिखा रहे हैं कि हमने सरगुण गुण से जो है एक साम स्थापित किया हुआ है। अब इसका काव्य सौंदर्य देखते हैं। भाव पक्ष, कबीर का भक्त रूप द्रष्टव्य है, यानी कि वो एक भक्त के रूप में अब आ रहे हैं। पहले पहले वाले पद में समाज सुधारक के रूप में थे, अब क्या है, भक्ति भक्ति कर रहे हैं। ज्ञान चक्षु खुलने पर साधक ईश्वर की प्राप्ति के लिए आतुर हो उठता है। मतलब जब हमें ईश्वर की प्राप्ति होनी होती है तो हमें सिर्फ ईश्वर दिखाई देता है और कोई नहीं दिखाई देता। रस विप्लव यानी वियोग रस है, वियोग श्रृंगार रस है और भक्ति रस है। इसमें दोनों दोनों ही रस है, क्योंकि वियोगनी की वजह से वियोग वियोग श्रृंगार रस हो रहा है और इसमें भक्ति कर रहे हैं ईश्वर की, इसलिए ये भक्ति रस है। कला पक्ष देखते हैं, भाषा उनकी सदुक्कड़ी है। सदुक्कड़ी इसलिए हम इसको बोलते हैं क्योंकि वो साधुओं के संगत में ज्यादा रहते थे और घूमते रहते थे, तो इसलिए उनकी भाषा को सदुक्कड़ी भाषा बोलते थे। दुनिया देह कोई कहे जिव जाए में अनुप्रास अलंकार है। कामनी को है प्यासे को नीर में दृष्टांत अलंकार है। दृष्टांत मतलब यहाँ पे उदाहरण के साथ आपको प्रस्तुत किया गया है कि जिस प्रकार पत्नी को अपने पति से मिलने का जितना तड़प होती, कितनी तड़प होती, जितना एक प्यासे व्यक्ति को पानी की तड़प होती है, उतना ही एक पत्नी अपने पति से मिलने के लिए व्याकुल होती है। तो यहां पर उदाहरण के रूप में उन्होंने प्रस्तुत किया है। फिर है लय एवं तुकबंद गे पद है, यानी कि इसमें लय भी है और तुकांत दिए हुए हैं, इसलिए तुक के साथ में ये गाते हुए पद हमारे सामने प्रस्तुत किए गए। तो इस तरीके से कबीर दास के ये दोनों ही पद अलग-अलग चीजें हमें समझा रहे थे। बहुत ही अच्छे दफावों के साथ हमने इसको समझा। इसके प्रश्न उत्तर हम दूसरे वीडियो में देखेंगे। Thank you, bye bye.